400 साल बाद दीपावली पर बन रहा महायोग, इन चार राशियों की बदल जाएगी किस्मत बैद्यनात धाम के जोतिश से जाने। देवघर के प्रसिद्ध जोतिश आचार्य पंडिक नंद किशोर मुदगल ने कहा कि इस साल दीपावली और धंतेरस के पहले 400 साल बाद महायोग लगने जा रहा है। महायोग यानि की कई योग एक साथ लगेंगे जिससे कई राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है। परमजीत कुमार देवघर डौट सनातन धर्म में कुछ भी खरीदारी के लिए शुब दिन और मुहूत देखा जाता है। वही दीपावली के पहले खरीदारी के लिए महा शुब मुहूत आने वाला है। जी हाँ, इस साल धंतेरस और दीपावली के पहले कई खास महा सन्योग बनने जा रहा है। कई सालों के बाद पुश्य नक्षत्र दो दिन रहने वाला है। माना जाता है कि कुछ भी खरीदारी करने के लिए पुश्य नक्षत्र सबसे शुब दिन माना जाता है। आज 4 नवंबर कोशनी पुश्य नक्षत्र है और 5 नवंबर यानी कल रवी पुश्य नक्षत्र प्रवेश करेगा यदि आप रवी पुश्य नक्षत्र में कुछ भी खरीदारी करते हैं खास कर सोना चान्दी या कुछ आभूशन तो माता लक्षमी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। इसके साथ ही दीपावली और धंतेरस के पहले कई सन्योग और भी लगने जा रहा है जो इस धंतेरस को खास बना देता है। तो लिए देवघर के जोतिश आचार्य से जानते हैं कि दीपावली से पहले क्या खास सन्योग बनने जा रहा है और इससे किन राशी वालों को फाइदा पहुचाने वाला है। क्या कहते हैं देवघर के जोतिश आचार्य, देवघर के प्रसिद्ध जोतिश आचार्य पंडित नंद किशोर मुदगल ने कहा कि इस साल दीपावली और धन्तेरस के पहले 400 साल बाद महायोग लगने जा रहा है. महायोग यानी की कई योग एक साथ लगेंगे जिससे कई राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है. चार नवंबर को शनी पुष्य नक्षत्र, पांच नवंबर को रवी पुष्य नक्षत्र रहने वाला है. इसके साथ ही पुष्य नक्षत्र के स्वामी शनी अपनी स्वाराशी कुम्भ में विराजमान है जिसके कारण गसकेश्री योग का भी निर्मान होने जा रहा है वही पांच तारीक को शश महायोग का भी निर्मान होने जा रहा है और नौ तारीक यानि धंतेरस के एक दिन पहले अश्ट महायोग का निर्मान होने जा रहा है डॉट यह योग काफी शुग माना जा रहा है और करीब 400 साल के बाद इस योग को एक साथ देखा गया है इसके साथ ही इन दोनों तारीख में धंतेरस की खरीदारी के लिए सबसे शुग दिन माना जाता है डॉट वही यह महायोग दीपावली में चार राशियों के लिए किस्मत खुलने वाली है चार राशियों वालों की खुलेगी किस्मत धंतेरस और दीपावली के पहले महायोग का निर्मान होने जा रहा है कई योग एक साथ लगने वाले हैं जिसके कारण चार राशियों वालों के उपर माता लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है और यह योग काफी शुब माना जा रहा है इस योग में अगर आप कुछ भी खरीदारी करते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी वही योग के बनने से मेश, व्रिशब, तुला और धनु राशी वालों के लिए दिपावली काफी शुब रहने वाला है माता लक्ष्मी की कृपा बरसेगी व्यापार में काफी लाब पहुचने वाला है वही नौकरी पेशा लोगों के लिए प्रमोशन का भी योग है